Hello everyone, welcome to StudyTube. बढ़ेंगे हम लोग इस सीरीज में आगे और करेंगे इस सीरीज का इस वीडियो में सेट नंबर 33। मैंने थंबनेल चेंज कर दिया है क्योंकि पिछले वाले थंबनेल पे लिखा हुआ था फॉर ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस इस सीरीज के लिए। तो आप में से बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि किस एग्जाम के लिए है। हालांकि मैंने आपको बार बार कहा है कि इन सारे एग्जामों के लिए है, लेकिन फिर भी आप में से बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि एमटीएस के लिए करवाइए, एसएससी एमटीएस के लिए करवाइए, एसएससी सीएचएसएल के लिए करवाइए, बिहार दरोगा के लिए करवाइए, बीपीएससी के लिए करवाइए। इसीलिए मैंने क्या किया है कि यहाँ पर इन सारे एग्जामों का नाम लिख दिया है। अब आप ये मत पूछना इनमें से किसी भी एग्जाम का नाम दे करके कि इसके लिए यूजफुल है या नहीं है, या फिर एसएससी सीजीएल के लिए करवाइए अलग से, एसएससी सीएचएसएल के लिए करवाइए अलग से। इन सारे ही एग्जामों के लिए ये एक सीरीज है। 5000 सवाल बहुत होते हैं, मैं आपको 5000 सवाल इसीलिए करवा रहा हूँ ताकि इन सारे एग्जामों में आपका हेल्प हो जाए, आपसे सवाल छूटे ना। तो आप में से जिनको भरोसा है, जिनको लगता है कि हाँ ये सारे सवाल जो है आपके एग्जाम के लिए यूजफुल है, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए, तो ठीक है, आप इस चैनल से बने रहिए, आपको डेफिनेटली एग्जाम में फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और जिनको लगता है कि नहीं अलग से सेपरेट एसएससी सीजीएल लिख करके आएगा सीरीज, वहीं से सवाल आएंगे, तो फिर आप इंतजार करते रहिए। मेरे पास इन सारे ही एग्जामों के प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं, सबको मैं एनालाइज करता हूँ और उसके हिसाब से मैं आपको सवालों को करवाता हूँ। ये मत समझिएगा कि कुछ भी मैं आपको करवा रहा हूँ। मुझे पता है एसएससी सीजीएल में कैसे सवाल पूछे जाते हैं, बीपीएससी में कैसे पूछे जाते हैं, सीएचएसएल में, एमटीएस में, बिहार दरोगा में, इन सारे एग्जामों में कैसे सवाल आते हैं मुझे अच्छे तरीके से पता है। इसलिए आप निश्चिंत रहिए, आप इस सीरीज से जुड़े रहिए। आपसे एग्जाम में सवाल जो है बहुत कम चांस है कि आपसे एग्जाम में सवाल छूटेंगे, आपसे एग्जाम में सवाल जो है नहीं छूटेंगे। आप इस सीरीज से बने रहिए। इनमें से किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपके एग्जाम में जो है सवाल यहाँ से अच्छे खासे बनेंगे। 90% 95% क्वेश्चंस आप बना करके आओगे। आपको बस करना ये है, सीरीज को देखते रहना है। पीडीएफ मैं आपको दे ही रहा हूँ, आपको टाइम टू टाइम रिवाइज करना है। रिवीजन करोगे तो ही एग्जाम में सवाल बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा। मेरा काम है सेट करवाना, चीज़ों को बताना, मैं बताऊंगा, आगे बढ़ूंगा। आपका काम है पढ़ना और रिवाइज करना। रिवीजन करते रहोगे तो सवाल जो है आपसे नहीं छूटेगा, और अगर आपने रिवीजन करना बंद कर दिया तो फिर सवाल आपसे एग्जाम में छूटेंगे ही छूटेंगे। पीडीएफ के लिए आपको पता ही है, और आप में से जो पहली बार देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि ये टेलीग्राम चैनल का आईडी है। आप इस आईडी के माध्यम से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, या फिर ये क्यूआर कोड है, इसे स्कैन करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो अगर आप पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो। अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और करते हैं क्वेश्चंस। तो पहला सवाल है हमारा, इनमें से कौन सा पदार्थ तंबाकू में मौजूद होता है? इनमें से कौन सा पदार्थ है जो तंबाकू में मौजूद होता है? तंबाकू में मौजूद होता है निकोटीन। निकोटीन जो है तंबाकू में मौजूद होता है, आपको याद रखना है। ये टेबल, निकोटीन मिलेगा आपको तंबाकू के पत्तियों में, जो तंबाकू लोग खाते हैं उसमें निकोटीन होता है। कैफीन मिलेगा कॉफ़ी में, कॉफ़ी में कैफीन ज़्यादा होता है। चाय पत्ती में भी कैफीन होता है, लेकिन कॉफ़ी में ज़्यादा अमाउंट में होता है। हशीश, जिसे हम लोग हश भी बोलते हैं, कैनाबिस पादप, कैनाबिस प्लांट में आपको मिलेगा। और मॉर्फिन ये मिलेगा अफीम का जो पौधा होता है, जिसे हम लोग ओपियम पोपी बोलते हैं इंग्लिश में, ओपियम पोपी प्लांट।
किस भौतिक घटना में स्थैतिक विद्युत प्रेरण शामिल होती है? एक तो आपने सुना होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, एक आपने सुना है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जिसकी खोज माइकल फैराडे ने की थी। इसे बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण, जिसमें हम लोग ये देखते हैं कि जब किसी चुंबकीय क्षेत्र में किसी चालक को हम लोग गति करवाते हैं तो उसमें एक धारा प्रेरित हो जाती है, उसे हम लोग बोलते हैं प्रेरित विद्युत धारा, और इस पूरे घटना को हम लोग बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। एक चीज और होता है जिसे हम लोग बोलते हैं स्थैतिक विद्युत प्रेरण, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन। यहाँ करंट की बात नहीं होती है, यहाँ पर बात होती है आवेशों की चार्ज की। जैसे आपने बचपन में ये चीज़ देखा होगा, जब हम कंघी बालों में लगाते थे और फिर उसी कंघी को जब हम जब हम पेपर के छोटे छोटे टुकड़ों के पास लेकर के आते थे तो पेपर के जो टुकड़े होते थे वो कंघी से चिपकने लगते थे। तो ये जो घटना है ना, ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, ESI, हिंदी में बोलेंगे स्थैतिक विद्युत प्रेरण। बरसात के समय, वर्षा के टाइम में जो लाइटनिंग होती है, जो तड़ित होती है, वो इसी घटना पे आधारित है। एक वैज्ञानिक थे बेंजामिन फ्रैंकलिन, बेंजामिन फ्रैंकलिन ये वही वैज्ञानिक है जिन्होंने सबसे पहली बार इस चीज़ को कहा कि ये जो पेपर के टुकड़े जो चिपकते हैं कंघी से, यानी ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन है, स्थैतिक विद्युत प्रेरण है, यही होता है बरसात के समय जब बारिश होती है उस समय लाइटनिंग के लिए, जिसे हम आम भाषा में बिजली कड़कना बोलते हैं, जो आवाज़ें आती हैं, बिजली कड़कती है, तो उसके पीछे कौन सी घटना है? ये वाली स्थैतिक विद्युत प्रेरण जो आप यहाँ पर देखते हो। भोजन की ऊर्जा किसमें मापी जाती है? भोजन की ऊर्जा मापी जाती है कैलोरी में। एक कैलोरी बराबर 4.2 जूल होता है, एक कैलोरी बराबर 4.2 जूल। सोनार का पूर्ण रूप क्या है? सोनार, सोनार का फुल फॉर्म आपको याद रखना है sound navigation and ranging, sound navigation and ranging. तो यहाँ पर देख लो, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, यहाँ पर इन हटा दो, साउंड इन नहीं होगा, साउंड नॉट नहीं होगा, sound and navigation and receiving नहीं होगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर सही करना sound navigation, sound navigation and ranging, यहाँ पर इन नहीं होगा, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग ये फुल फॉर्म है। इसमें जो है अल्ट्रासोनिक साउंड का इस्तेमाल किया जाता है, यानी ऐसे साउंड का इस्तेमाल किया जाता है जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। और ये रहे इनके उपयोग, सोनार का जो इस्तेमाल है, उपयोग है, यूज है, वो इन सारी चीज़ों में होता है। तो एक बार वीडियो पॉज कीजिए और इसको पढ़िए, ये सब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ प्रीवियस सेट में। निम्न में से किस प्रकार के दवाओं का उपयोग अपच के इलाज के लिए किया जाता है? अपच के इलाज के लिए किया जाता है, आपने सुना होगा प्रति अम्ल एंटासिड, एंटासिड का इस्तेमाल जो है, जो आमाशय में जो एसिड है, अम्ल है, वो ज़्यादा बन जाता है तो उसे ख़त्म करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दो नाम आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3 antacid के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाएगा, या फिर एंटासिड जो होगा, जो दवा होगा, उसमें ये सोडियम बाइकार्बोनेट कंपोनेंट के रूप में होगा। और एक और याद रखना है आपको, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। एनाल्जेसिक का काम होता है दर्द को ख़त्म करना, तो एनाल्जेसिक यानी कि पेन किलर। एंटीसेप्टिक, एंटीसेप्टिक का इस्तेमाल जो है हम लोग अपने स्किन पे करते हैं। जब स्किन पे चोट लग जाती है, घाव हो जाता है, कहीं छिल जाता है, तो वहाँ पर इन्फेक्शन ना हो जाए, जीवाणु जो होते हैं उस पर पनपने ना लगे, ग्रोथ ना करने लगे, तो वहाँ पर हम लोग एंटीसेप्टिक का इस्तेमाल करते हैं। लिविंग टिश्यू पर बेसिकली हम लोग इस्तेमाल करते हैं सूक्ष्म जीवों को मारने के लिए या फिर उसके वृद्धि को रोकने के लिए। और एंटीबायोटिक का इस्तेमाल जो है हम लोग करते हैं बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया को मारने के लिए या फिर उसके वृद्धि को रोकने के लिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचने के लिए। रक्त को धमनी से शिराओं में जिन सूक्ष्म नलिकाओं के माध्यम से प्रवाहित किया जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? हमारे बॉडी के अंदर जो है, जो ब्लड है वो कैरी की जाती है तीन तरह के वेसल्स के द्वारा। एक धमनी है, दूसरा शिरा है और तीसरा केशिका यानी कि कैपिलरी। तो यहाँ देखो, जो धमनियाँ होती है वो हमारे हार्ट से, हमारे हृदय से ब्लड को बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में लेकर के जाती है। लेकिन मान लो कोई ऑर्गन है, कोई ऑर्गन है, मान लो लीवर है या फिर मान लो किडनी है, इसके अंदर, इसके अंदर घुस करके ब्लड कौन लेकर के जाती है? केशिका, कैपिलरी। क्योंकि धमनी जो होती है, जो आर्टरी होती है वो मोटी होती है, तो वो इस ऑर्गन में भेद करके नहीं जाएगी। वो क्या है कि और छोटे-छोटे सूक्ष्म नलिकाओं में बट जाती है, डिवाइड हो जाती है, और वो ऑर्गन के अंदर, अंग के अंदर जो है ब्लड को लेकर के जाती है। फिर वहाँ से ब्लड का इस्तेमाल किया जाएगा और फिर वापस ब्लड को उस ऑर्गन से बाहर भी लेकर के आना है, तो बाहर लेकर के आएगी वही केशिका, और फिर वो जो यूज किया हुआ ब्लड है उसे भेज दिया जाएगा वेन में यानी कि शिरा में। तो ये है धमनी और ये है शिरा। तो धमनी से ब्लड जो है कैपिलरी के माध्यम से शिरा में आती है, और शिरा का काम है बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से ब्लड को हार्ट तक लेकर के जाना, हृदय तक लेकर के जाना। तो हमारा आंसर केशिका है। केशिकाएं जो है ये कनेक्ट करती है धमनी और शिरा को आपस में। किसी परमाणु के डैश में मौजूद इलेक्ट्रॉनों को संयोजी इलेक्ट्रॉन के रूप में जाना जाता है। किसी भी परमाणु का जो बाह्यतम कोश होता है उसे हम लोग वैलेंस शेल या फिर संयोजी कोश बोलते हैं, और उसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसे हम लोग संयोजी इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो बाह्यतम कोश को हम लोग क्या बोलेंगे? संयोजी कोश बोलेंगे, और उसमें जो इलेक्ट्रॉन होंगे उसे हम लोग बोलेंगे संयोजी इलेक्ट्रॉन। जैसे यहाँ देखो नाइट्रोजन का यहाँ पर एटॉमिक स्ट्रक्चर दिखलाया गया है। नाइट्रोजन का जो एटॉमिक नंबर है वो सेवन होता है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखो तो दो और पाँच। ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। पहले कोश में दो इलेक्ट्रॉन और बाह्यतम कोश में पाँच इलेक्ट्रॉन। पाँच इलेक्ट्रॉन है ना, एक दो तीन चार पाँच। तो दो ही कोश है, पहला कोश के और दूसरा एल। तो एल जो है संयोजी कोश है और एल में पाँच इलेक्ट्रॉन है, तो संयोजी इलेक्ट्रॉन पाँच। एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित एम, कैपिटल एम और स्मॉल एम द्रव्यमान वाली दो वस्तुओं के बीच लगने वाला आकर्षण बल डैश के अनुक्रमानुपाती होता है। अनुक्रमानुपाती बोल दे या फिर समानुपाती बोल दे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोल दे, बात एक ही है। तो देखिए दो मास है हमारे पास, एम वन और एम टू, इसी को आप यहाँ पर बोल दो कैपिटल एम और एम है। इनके बीच की दूरी जो है स्मॉल डी है। तो इन दोनों के बीच जो है लगता है गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशनल फोर्स। ये जो कैपिटल एम वाला है इस पे बल लगाएगा स्मॉल एम वाले पर, और स्मॉल एम वाला जो है ये कैपिटल एम वाले पर बल लगाएगा। दोनों समान मात्रा में ही बल लगाते हैं, समान परिमाण में ही बल लगाते हैं, लेकिन दिशाएं जो होती है अलग अलग होती है। एम वन पर इस डायरेक्शन में बल लग रहा है तो एम टू पर इस डायरेक्शन में बल लग रहा है। तो यहाँ देखो लिखा हुआ है फोर्स बराबर एफ वन बराबर एफ टू। भाई दोनों फोर्स तो आपस में बराबर ही होंगे, बस दिशा जो है यहाँ पर अलग अलग होती है। और ये फॉर्मूला होता है जो आपको ध्यान में भी रखना है। गुरुत्वाकर्षण बल बराबर होता है सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जो कि कांस्टेंट है पूरे यूनिवर्स के लिए। उसके बाद जो दोनों द्रव्यमान हैं उनका प्रोडक्ट लिख दो यहाँ पर, और उनके बीच की जो दूरी है बट्टे में उसका स्क्वायर, ये आपको ध्यान में रखना है। और कैपिटल जी का मान होता है six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square per K G square. तो किसके अनुक्रमानुपाती है? तो जो F है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दोनों मासेस के प्रोडक्ट के, और व्युत्क्रम अनुपाती है दोनों के बीच की जो दूरी है उसके वर्ग के। तो क्या होगा हमारा आंसर यहाँ पर? वस्तुओं के द्रव्यमानों का गुणनफल, सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी के अंदर मौजूद गर्म चट्टानों के कारण भूमिगत जल डैश जिसका उपयोग करके जनरेटर के टरबाइन से बिजली पैदा की जा सकती है। टरबाइन को घुमाया जाता है, टरबाइन को घुमाने के बाद उसमें यांत्रिक ऊर्जा आती है और फिर उससे जो है विद्युत ऊर्जा बनती है। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पर डी। देखिए पृथ्वी के अंदर मौजूद गर्म चट्टानों के कारण भूमिगत जल जो है उच्च दाब पर भाप में बदल जाता है, भाप में बदल जाता है। अब उस भाप को जो है एक बल के साथ, एक प्रेशर के साथ ऊपर खींचा जाता है और वो भाप जो है वो टरबाइन को घुमाता है। टरबाइन घुमाने के बाद क्या होगा, जो विद्युत ऊर्जा है वो बनती है। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए हमें बस एक ही काम करना होता है कि टरबाइन को घुमाना होता है। अगर हमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करनी है तो हमें टरबाइन को घुमाना पड़ेगा, यानी टरबाइन को घुमाना पड़ेगा यानी कि यांत्रिक ऊर्जा जो है हमें देनी पड़ेगी, यांत्रिक ऊर्जा देनी पड़ेगी, मैकेनिकल एनर्जी जो है हमें देनी पड़ेगी। टरबाइन को घुमाना ही यहाँ पर मेन हमारा काम होता है। अब उस टरबाइन को आप चाहो हवा से घुमा लो, चाहे आप भाप से घुमा लो, चाहे आप पानी से घुमा लो, घुमाना हमें टरबाइन ही है, क्योंकि टरबाइन घुमाएंगे तभी जाकर के इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रोड्यूस होगी। तो यहाँ पर देख लो, ये देखो मैग्मा है, ये गर्म चट्टानें हैं, गर्म चट्टान के कांटेक्ट में जो पानी है वो पानी जो है भाप बन जाता है। ये जो एनर्जी हमें यहाँ पर मिल रही है इसे हम लोग जियोथर्मल एनर्जी बोलते हैं। जियोथर्मल एनर्जी का इस्तेमाल करके जो है हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन हर जगह जो है ऐसा नहीं हो पाएगा कि हमें ये भाप मिल जाए। ऐसा कुछ ही स्थान होता है जहाँ पर हमें ये भाप मिल जाता है। ऐसा नहीं होगा कि कहीं पर भी आप कहीं पर भी आप खोद डालो ज़मीन को तो वहाँ पर भाप मिल जाएगा आपको। तो इस वाले एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में बस एक यही दिक्कत है कि हमें ये जो स्थान है वो हर जगह नहीं मिलते हैं। कुछ स्थान हमें ऐसे दिख जाते हैं जहाँ पर ये जो गर्म पानी है ये हाई प्रेशर पर जो है भाप में कन्वर्ट हो चुका होता है। अब इसी भाप को क्या है एक प्रेशर के साथ खींचा जाएगा और उसी प्रेशर के साथ खींचने पर ये भाप जो है टरबाइन को घुमाएगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। फिर इसी भाप को क्या है कि भेज दिया जाएगा ठंडा करके ज़मीन में। पूरा ये साइकिल बन रहा है। ये चट्टान है, चट्टान के कांटेक्ट में ये गर्म पानी है, ये भाप में कन्वर्ट हुआ, इसको ऊपर खींचा गया, टरबाइन को घुमाया, फिर इसे ठंडा करके वापस से भेज दिया गया। कितना ईजी है ना ये जो बिजली है ना, इसको बनाने में ज़्यादा टेंशन नहीं है, उतना खर्चा नहीं है, लेकिन दिक्कत यही है कि ऐसा स्थान बहुत कम है जहां हमें ये गर्म पानी जो है भाप के रूप में मिल जाए। कुछ दिनों तक खुले में रखे जाने पर चांदी की बनी वस्तुएं डैश के बनने की वजह से काली हो जाती है। चांदी की वस्तुएं जो है स्टार्टिंग में काफ़ी चमकदार होती है, लेकिन धीरे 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 जो वो काली पड़ जाती है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर परत चढ़ जाती है सिल्वर सल्फाइड की। सिल्वर सल्फाइड, अब देखो इसमें से फॉर्मूला कौन है सिल्वर सल्फाइड का, ये है या फिर ये है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये सिल्वर आयन होता है और ये सल्फाइड आयन होता है। फॉर्मूला लिखो तो Ag के नीचे हम वन लिखेंगे, सल्फर के ऊपर टू माइनस चार्ज है तो माइनस हटा करके हम दो लिखेंगे, क्रिस क्रॉस करेंगे तो यहाँ से फॉर्मूला बनेगा A G A G two S silver sulphide. किस तत्व तक अष्टक नियम लागू होता है? किस तत्व तक अष्टक नियम लागू होता है? तो यहाँ पर कैल्शियम है तो कैल्शियम हमारा आंसर हो जाएगा। कभी कभी कैल्शियम के स्थान पर लिखा होता है हल्के तत्वों तक, तो वो हमारा पर वहाँ पर आंसर हो जाएगा। तत्वों के वर्गीकरण का अष्टक नियम जो है न्यूलैंड्स ने दिया था। अष्टक नियम केवल हल्के तत्वों तक या कैल्शियम तक ही लागू होता है। तो या तो विकल्प में मिलेगा कैल्शियम तक जैसे कि यहाँ पर मिला, या फिर मिलेगा हल्के तत्वों तक, तो दोनों में से कोई भी आपको मिल सकता है। इनमें से कौन सा एक जोड़ नहीं है, कौन सा एक ज्वाइंट नहीं है? जोड़ का मतलब यहाँ पर क्या है, ज्वाइंट।
जॉइंट जो है ये अस्थियों यानी कि हड्डियों या फिर एक हड्डी और एक उपास्थि के बीच का जुड़ने का स्थल है। जॉइंट में वही होता है, जहाँ पर भी जॉइंट होता है वहाँ पर दो हड्डियाँ आपस में जुड़ रही होती है या फिर एक हड्डी या फिर एक कार्टिलेज आपस में जुड़ रही होती है। जो जॉइंट से कई प्रकार के होते हैं, उनमें से एक प्रकार होता है हमारा साइनोवियल जोड़, साइनोवियल जॉइंट, जैसे कि टखना है, घुटना है, केहनी है, एल्बो। ये सारे जो जॉइंट्स हैं ये साइनोवियल जॉइंट्स हैं। तो हमारा आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस तत्व को एकाबोरोन के रूप में जाना जाता है? तो मेंडलीव साहब ने जो अपना पीरियोडिक टेबल दिया था उस समय थे 63 एलिमेंट्स, 63 एलिमेंट्स नोन थे। तो इनको तो उन्होंने सजाया ही, साथ में उन्होंने कुछ तत्वों की भविष्यवाणी भी की थी, भविष्यवाणी की थी और उन्होंने अपने पीरियोडिक टेबल में कुछ स्थानों को छोड़ दिया था कि भविष्य में जो है तत्व खोजे जाएंगे तो उसको वहां पर रखा जाएगा, और उनका उन्होंने नामकरण भी कर दिया था। नामकरण किया था जैसे कि एकाबोरोन। तो जो हम लोग आज स्कैंडियम बोलते हैं, मेंडलीव साहब ने अपने पीरियोडिक टेबल में उनका स्थान वहां पर छोड़ रखा था और कहा था कि उसे हम लोग एकाबोरोन बोलेंगे, तो उसी एकाबोरोन को हम लोग आजकल स्कैंडियम बोलते हैं। जो हम लोग गैलियम बोलते हैं, उन्होंने कहा था उसे एका एल्यूमिनियम, और जिसे हम लोग जर्मेनियम बोलते हैं आज के डेट में, उसे उन्होंने कहा था एका सिलिकॉन। ये सारे जो नाम उन्होंने दिए थे, बस नाम दिए थे, उस समय ये सारे तत्व खोजे नहीं गए थे, बस नामकरण उन्होंने कर दिया था। तो इसके ऊपर जो है बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। एकाबोरोन के बारे में पूछा है तो स्कैंडियम हमारा आंसर होगा। इस बात की खोज किसने की कि मच्छर मलेरिया फैलाता है? मच्छर जो है मलेरिया फैलाता है, इस बात की खोज की सर रोनाल्ड रॉस ने। देखिए मलेरिया जो है ये प्रोटोजोआ के कारण बीमारी है। जो मलेरिया बीमारी है ये प्रोटोजोआ के कारण बीमारी होती है और उस प्रोटोजोआ का नाम है Plasmodium, Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, ये नाम है। प्लाज्मोडियम आपको बेसिकली ध्यान में रखना है। प्लाज्मोडियम पैरासाइट है, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोन है, जिसके कारण मलेरिया बीमारी होती है। और ये जो बीमारी है ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाती है मच्छर के काटने से। मच्छर का नाम है मादा एनोफिलीज मच्छर, फीमेल एनोफिलीज मस्क्यूटो। तो रोनाल्ड रॉस जो थे इन्होंने सबसे पहली बार इस चीज़ का पता लगाया कि मच्छर मलेरिया को फैलाती है, और इसके कारण जो है इनको नोबेल प्राइज भी मिला था 1902 में। देखिए 1901 से नोबेल प्राइज दिया जा रहा है और 1902 में इनको मिला था चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल प्राइज, मेडिसिन में या फिर फिजियोलॉजी में नोबेल प्राइज, इसी चीज़ के डिस्कवरी के लिए कि मलेरिया मच्छर को फैलाती है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में हम कमरे के ताप पर पानी उबाल सकते हैं? हम कमरे के ताप पर पानी को उबाल सकते हैं। जनरली जो पानी है ये उबलता है 100 डिग्री सेल्सियस पर, लेकिन 100 डिग्री सेल्सियस पर कब उबलता है? जब जो वायुमंडलीय दाब है वो एक एटीएम होता है।
लेकिन हमें क्या करना है, कमरे के ताप पर पानी उबालना है, तो बोल सकते हो आप कि पच्चीस, पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर हमें पानी को उबालना है, यानी कि बॉइलिंग पॉइंट जो हम 100 डिग्री सेल्सियस बोलते हैं वो एक एटीएम पर होता है, जिसे हम लोग वायुमंडलीय दाब बोलते हैं। लेकिन हमें क्या करना है कि बॉइलिंग पॉइंट 25 से 30 डिग्री सेल्सियस करना है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो वायुमंडलीय दाब है इसको बढ़ाना पड़ेगा या फिर घटाना पड़ेगा। आपने सुना होगा कि जब हम हाइट पर जाते हैं, ऊंचाई पर जाते हैं, तो खाना जो है देरी से पकता है। खाना देरी से पकता है इसीलिए क्योंकि वायुमंडलीय दाब जो है कम हो जाता है, जिसके कारण पानी का जो है बॉइलिंग पॉइंट वो कम हो जाता है, पानी कम ताप पर ही उबलने लगता है। खाना को पकने के लिए जितनी ऊष्मा चाहिए वो नहीं मिल पाती है। तो हमें करना ये पड़ेगा कि जो वायुमंडलीय दाब है उसको कम करना होगा, तो निम्न दबाव पर हमारा आंसर हो जाएगा। वायुमंडलीय दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक बढ़ता है और वायुमंडलीय दाब घटने पर जल का क्वथनांक घटता है। यदि वस्तु को अनंत और किसी अवतल लेंस के ऑप्टिक सेंटर ओ के बीच रखा जाता है तो अपवर्तन के बाद प्रतिबिंब कैसा बनेगा। देखिए, अवतल दर्पण के बारे में बस तीन पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं। पहला कि अवतल लेंस में हमेशा सीधा और आभासी प्रतिबिंब बनता है, हमेशा ही सीधा और आभासी बनेगा। लोचा होता है उत्तल लेंस में, उसमें आभासी भी बन जाता है, वास्तविक बन जाता है, सीधा भी बन जाता है, उल्टा भी बन जाता है और समान आकार का भी बन जाता है। लेकिन इसमें बहुत ही सिंपल है, हमेशा सीधा और आभासी प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब भी आपको या तो छोटा मिलेगा या फिर बहुत ही छोटा, यानी कि बिंदु के आकार का मिलेगा। बिंदु के आकार का तब मिलेगा जब वस्तु को रखोगे अनंत पर, और छोटा तब मिलेगा जब वस्तु को रखोगे अनंत और प्रकाशिक केंद्र के बीच। तो हमारा आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, छोटा, क्योंकि हमसे बोल रखा है अनंत और अवतल लेंस के ऑप्टिक सेंटर के बीच, यानी कि प्रकाशिक केंद्र के बीच। उत्तल लेंस द्वारा अपवर्तन के बाद टू एफ टू से परे एक आवर्धित वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ रखा जाना चाहिए। जो प्रतिबिंब है वो टू एफ टू से परे यानी कि टू एफ टू के बाद बनना चाहिए, यानी कि लेंस के पीछे टू एफ टू के बाद बनना चाहिए। प्रतिबिंब जो है उल्टा होना चाहिए और बड़ा होना चाहिए साइज में। तो ये चीज़ आपको तब मिलेगा जब आप वस्तु को रखोगे लेंस के सामने एफ वन और टू एफ वन के बीच। जो ये एफ वन होता है यही दर्पण में फोकस होता है और ये जो टू एफ वन होता है यही वक्रता केंद्र होता है। तो एफ वन और टू एफ वन के बीच में डालेंगे तो प्रतिबिंब बनेगा टू एफ टू के बाद, यानी टू एफ टू से परे। ये तीर देखो छोटा दिखलाया गया है जबकि ये तीर बड़ा दिखलाया गया है, यानी कि प्रतिबिंब जो है आवर्धित है। ये जो तीर है ये मुख्य अक्ष के ऊपर की ओर है जबकि ये मुख्य अक्ष के नीचे की ओर है, यानी कि ये उल्टा है। ये हमारा आंसर। दर्पण में आप पढ़ते हो कि जब हम वस्तु को वक्रता केंद्र पर डालते हैं तो प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनता है। तो जो वक्रता केंद्र हम लोग दर्पण में बोलते हैं यहाँ पर टू एफ वन हो जाता है। तो जब वस्तु को टू एफ वन पर डालोगे उत्तल लेंस के केस में तो प्रतिबिंब जो है टू एफ टू पर बनेगा, ठीक है, टू एफ टू पर बनेगा। इसको बोल सकते हो कि ये सी वन है, ये एफ वन है, इसको बोल सकते हो कि ये ये F2 है और ये C2 है, तो वक्रता केंद्र पर डालेंगे तो वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। इधर हम C1 पर डालेंगे तो इधर C2 पर बनेगा, वक्रता केंद्र पर ही बनेगा। अवतल दर्पण में हम लोग पढ़ते हैं कि जब वस्तु को हम अनंत पर डालते हैं तो प्रतिबिंब फोकस पर बनता है। यहाँ पर जब हम वस्तु को अनंत पर डालेंगे तो जो प्रतिबिंब है वो बनेगा आपका F2 पर, यहाँ पर बनेगा। सोल्डर डैश की मिश्र धातु है। सोल्डर जिसे हम लोग रांगा भी बोलते हैं, ये मिश्र धातु है लेड और टीन की, लेड और टीन की मिश्र धातु है सोल्डर। तो जो पीतल है ये कॉपर और जिंक की मिश्र धातु है, जो कांस्य है वो कॉपर और टीन की मिश्र धातु है, जो सोल्डर है वो लेड और टीन की मिश्र धातु है। बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को कहा जाता है। बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली दो बीमारियां हैं जिसके बारे में एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। एक है क्वाशियोरकर और दूसरा होता है मिरास्मस। ठीक है, प्रोटीन की कमी से बच्चों में मिरास्मस और क्वाशियोरकर बीमारी होती है। पदार्थ के एक अणु में मौजूद सभी परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमानों के योग को क्या कहा जाता है? तो एक अणु में जितने भी परमाणु होते हैं उन सारे के परमाणु द्रव्यमानों को जोड़ दो तो हमें क्या मिल जाएगा? उस अणु का द्रव्यमान मिल जाएगा। तो आणविक द्रव्यमान हम लोग ऐसे निकालते हैं। जब किसी वस्तु की चाल ध्वनि की चाल से अधिक हो जाती है तो इसकी चाल को क्या कहा जाता है? जब किसी ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है वो साउंड की स्पीड से ज़्यादा हो जाती है तो उस स्पीड को क्या कहा जाता है? एक नंबर होता है जिसे हम लोग माक नंबर बोलते हैं, माक नंबर या फिर मैक नंबर हम लोग बोलते हैं। ये बराबर होता है किसी भी माध्यम में वस्तु की चाल बट्टे में उसी माध्यम में ध्वनि की चाल। जैसे हम एयर की बात करें तो एयर में किसी वस्तु की चाल बट्टे में एयर में साउंड की चाल का जो रेशियो होगा उसी को हम लोग मैक नंबर बोलेंगे। तो जो एरोप्लेन होता है जो उसकी स्पीड है वो मैक नंबर में बताई जाती है। अगर मैक नंबर एक है, मान लो इसका रेशियो जो है ये एक आ गया, इसका मतलब क्या हुआ कि माध्यम में जो वस्तु की चाल है वो ध्वनि की चाल के बराबर है। तो इसे हम लोग क्या बोल सकते हैं? सोनिक स्पीड बोल सकते हैं, simply sonic speed, sonic speed यानी कि साउंड की स्पीड से। अगर मैक संख्या जो है एक से ज़्यादा हो जाएगा तो हम उसे बोलेंगे सुपरसोनिक स्पीड, मतलब जो वस्तु की चाल है वो ध्वनि की चाल से भी अधिक है। और अगर जो मैक नंबर है वो पाँच से भी ज़्यादा हो जाए या फिर पाँच हो जाए तब हम उसे हाइपरसोनिक स्पीड बोलेंगे, यानी जो वस्तु की चाल है वो ध्वनि के चाल के पाँच गुनी है या फिर उससे भी ज़्यादा है, तो इसे हम हाइपरसोनिक स्पीड बोलेंगे। ठीक है, यहाँ पर हम लोग जाएंगे सुपरसोनिक के साथ, क्योंकि यहाँ पर सिंपली ये लिखा हुआ है कि ध्वनि के चाल से अधिक हो जाती है तो हम लोग सुपरसोनिक स्पीड बोलेंगे। यहाँ पर डी हमारा आंसर हो जाएगा। जब पाँच गुनी हो जाएगी ना वस्तु की चाल ध्वनि की चाल की, तब हम उसे हाइपरसोनिक बोलेंगे। हेलिटोसिस को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? हेलिटोसिस, हेलिटोसिस का मतलब होता है सांस की दुर्गंध, यानी कि बैड ब्रीथ। जैसे कोई व्यक्ति बोल रहा है तो उसके बोलने से जो है उसके मुंह से काफ़ी दुर्गंध आ रही है, काफ़ी ख़राब जो है स्मेल आ रही है, तो वही है हेलिटोसिस। मैलेकाइट डैश का एक अयस्क है। मैलेकाइट किसका अयस्क है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जो मैलेकाइट है ये तांबा का अयस्क है।
लेड का अयस्क याद रखना है गैलेना, सोडियम का अयस्क बोरेक्स है, चिली सॉल्ट पीटर है, जिंक का अयस्क जिंक ब्लेंड है, मरकरी का अयस्क सिनेबार है, कॉपर का अयस्क मेलेकाइट है, कैल्कोपायराइट है, कैल्कोपायराइट है और कैल्कोसाइट है। ये तीन काफ़ी है कॉपर के अयस्क के लिए। गैसों और द्रवों का सामान्य नाम क्या है? चाहे गैस हो चाहे द्रव हो, दोनों में बहने की टेंडेंसी होती है, दोनों में फ्लो करने की टेंडेंसी होती है, तो इसे हम लोग बोलते हैं फ्लूइड। फ्लूइड को हम लोग हिंदी में बोलते हैं तरल। कार्यात्मक समूह सी एच ओ निम्नलिखित में से किसमें, निम्नलिखित में से किसमें मौजूद होता है? सी एच ओ जो फंक्शनल ग्रुप है किसमें मौजूद होता है? कीटोन है, अल्कोहल है, एल्डिहाइड है, कार्बोक्सिलिक अम्ल है। कार्बोक्सिलिक अम्ल का तो ये होता है, अल्कोहल में तो सिंपली ओ एच होता है, एल्डिहाइड में होता है सी एच ओ, सी हमारा आंसर हो जाएगा, और कीटोन में होता है सी डबल बॉन्ड ओ। तो यहाँ पर हमारा सेट नंबर जो है 33 समाप्त होता है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं अगले सेट में। Thank you so much.